हमने कल लेसन नमबर फाव, The Adventures of Little L स्टार्ट किया था राइट और आज हमने उसकी सारी एक्सेसाइज सॉल की, यहां तक, राइट तो अब हमें क्या मिलेगी, अब हमें मिलेगी एक्चियल वॉक्षीट यह वॉक्षीट मैं आपको इसके साथ PDF फाइल अटेश करके पेजने वाली हूँ, तो आप देख सकते हो, ठीक है मैं अब भी आपको explain कर दू कि इसमें करना क्या है, question 1, write new words यह new words आपको यहां पे लिखने है, फिर आगे है, write word meaning यह तो आपको homework में आपने कल तो लिखे ही होंगे, लेकिन यह सारे word meaning आपको एकदम से याद रखने, exam में अगर पूछे गए तो आपको आने चाहिए, ठीक है यह सारे word meaning है, फिर है question number 3, choose the correct answer इसमें से जो correct answer है, वो उसे आपको choose करने है question number 4, answer these questions, यहाँ पे आपको answers लिखने है, ठीक है और question number 5, tick the sentences that are in the simple past tense, जो simple past tense में उसको tick करना है और cross किसे करना है, जो simple past tense में नहीं है, ठीक है तो यह worksheet आपको घर पे खुछे solve करनी है have a nice day